हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आपसे बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है अभय सिंह और आपका बहुत बहुत स्वागत है jnv mantra पर। बच्चों, आज जो है मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप जवाहर Navodaya vidyalaya में आसानी से admission ले सकते हैं, उसके लिए क्या प्रोसेस है, ये सारी जानकारी आपको मैं इसी वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम जवाहर Navodaya vidyalaya की बात करें तो ये जो है 1986 राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के अनुसार भारत सरकार ने जवाहर Navodaya vidyalaya जो है प्रारंभ किए थे बच्चों। ठीक है, मैं आपको बता दूं जवाहर Navodaya vidyalaya जो है यहाँ पर तीन क्लास के लिए फॉर्म निकालता है। ठीक है, पहला तो आपका क्लास सिक्स, ठीक, इसके बाद क्लास नाइन्थ के लिए निकालता है फॉर्म और इसके बाद आपका क्लास इलेवेंथ के लिए फॉर्म निकालता है। सबसे ज़रूरी बात कि आपको इसमें admission लेने के लिए सबसे पहले तो आपको फॉर्म भरना पड़ता है, जिसके लिए जो एलिजिबिलिटी है वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसका निःशुल्क फॉर्म निकलता है और आपको फॉर्म भरना पड़ता है और टेस्ट होता है बच्चों। ठीक है, टेस्ट होता है। यदि आप टेस्ट पास करते हैं तो आपको जवाहर Navodaya vidyalaya में admission मिल जाती है। और इसका फॉर्म जो है ज़्यादातर मैं आपको बताऊं तो जून या फिर जुलाई में हर साल लगभग इसका फॉर्म जो है निकल जाता है बच्चों। ठीक है, अब इसके जो मुख्य बातें हैं कि कौन अभ्यर्थी इस फॉर्म को भर सकता है, ये सारी जानकारी भी मैं आप सभी को दे दे रहा हूँ, क्योंकि ये जो जानकारी है वो बहुत मेन जानकारी है। क्योंकि बहुत सारे बच्चों का कमेंट्स रहता है कि सर जो बच्चे हैं वो गांव से पढ़े हैं या फिर शहर से पढ़े हैं तो कौन-कौन फॉर्म जो है भर सकता है। तो देखिए बच्चों, मैं आपको पूरा का पूरा जानकारी दे दे रहा हूँ। सबसे ज़रूरी बात कि कई सारे अभ्यर्थी हैं जो क्लास सिक्स में पढ़ते हैं प्रेजेंट टाइम में और वो फार्म दोबारा क्लास सिक्स के लिए भरते हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। ठीक है, सबसे ज़रूरी बात आपको यहाँ पर देखिए दिया गया है, उम्मीदवार सत्र 2023-24 में उसी जिले के किसी सरकारी अथवा सरकारी मान्यता प्राप्त विद्यालय में कक्षा पाँच में अध्ययन किया हो। अब देखिए 23-24 की बात हो रही है, ठीक है, लेकिन अब जो फॉर्म आएगा, ठीक है, वो तो 2025 के लिए आएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर 2024, यहाँ पर देखिए 2023 और 24 ये लिखा है ना, तो 2024 और 25 आपका हो जाएगा सत्र। ठीक है बच्चों, तो यदि 2024 और 25 वाले सत्र में यदि आप क्लास सिक्स, क्लास फाइव में, यदि आप क्लास फाइव में 2024 और 25 वाले सेशन में पढ़ रहे होंगे तो वही अभ्यर्थी, वही अभ्यर्थी आप जो है क्लास सिक्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म को। आप इतना याद रखेंगे बच्चों, ठीक है। तो ये सारी जानकारी जो है आपको अपने दिमाग में बैठा के रख लेना है। दूसरी चीज़ कि यहाँ पे जवाहर Navodaya vidyalaya में क्लास सिक्स के लिए आपको रिपीटर नहीं होना है, यानी कि आप एक बार फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं और आपको दोबारा फॉर्म जो है अप्लाई करने का मौका नहीं दिया जाता है, सिर्फ आपको एक बार ही यहाँ पर फॉर्म जो है भरना है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। एक चीज़ और मैं यहाँ पे बता दूं बच्चों कि जवाहर Navodaya vidyalaya में कैसे जो है फॉर्म को भरना होता है, कहाँ के आप निवासी रहेंगे तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर साफ-साफ दिया गया है, जवाहर Navodaya vidyalaya में कक्षा छः में उम्मीदवार का प्रवेश का जिला विशिष्ट है। एक उम्मीदवार जो एक जिले में पांचवी कक्षा में अध्ययन कर रहा हो उसे उसी जिले के जवाहर Navodaya vidyalaya में प्रवेश के लिए आवेदन करने की अनुमति है। यहाँ पर ध्यान देने की बात है, थोड़ा सा और जो है समझने की बात है बच्चों, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर देखिए दे रहा है कि एक उम्मीदवार को एक जिले में पांचवी कक्षा में अध्ययन कर रहा हो उसी जिले के जवाहर Navodaya vidyalaya के लिए आवेदन करने की अनुमति है। केवल संबंधित जिले के वास्तविक निवासी और उसी जिले के कक्षा पाँच में अध्ययनरत उम्मीदवार जहां जवाहर Navodaya vidyalaya स्थापित है प्रवेश के लिए आवेदन करने के पात्र हैं। यहाँ पर देखिए साफ साफ कह दिया गया है कि मान लीजिए आप चंदौली डिस्ट्रिक्ट से हैं बच्चों, ठीक है, चंदौली डिस्ट्रिक्ट से हैं, सपोज मैं बता रहा हूँ उत्तर प्रदेश में जैसे पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट है तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा आपका कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पे साफ साफ बताया है कि जैसे मान लीजिए आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से हैं वहाँ के निवासी होने चाहिए और वहीं पे जवाहर Navodaya vidyalaya का फॉर्म भरना चाहिए और साथ ही साथ उसी ज़िले के किसी आप स्कूल में आप कक्षा पाँचवीं में अध्ययन कर रहे होंगे तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये चीज़ें यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। और मैं इसके फॉर्म भरने का पूरा प्रक्रिया मैं बता दे रहा हूँ कि फॉर्म जो है कैसे भरा जाता है। तो सबसे पहले तो आपको इसका जो है जवाहर Navodaya vidyalaya के ऑफिशियल पोर्टल पे जाना होता है, जो कि यहाँ पे मैं सर्कल कर दिया हूँ। ये जवाहर Navodaya vidyalaya का ऑफिशियल वेबसाइट है बच्चों। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको इस लिंक पर क्लिक करना होता है। लिंक पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले अपना जो है फोटोग्राफ, माता-पिता का हस्ताक्षर, अभ्यर्थी का हस्ताक्षर और आधार का विवरण जो है डालना होता है और इसी के साथ-साथ अपने फॉर्म को सबमिट करना होता है। एक चीज़ और मैं बता दूं यहाँ पे बच्चों, इस फॉर्म को भरने के लिए आप बच्चों आज हम बात करने वाले हैं जवाहर Navodaya vidyalaya 2025 के लिए बेस्ट बुक के बारे में, जो कि अग्रवाल एग्जाम कार्ड की है। इस बुक के अंदर आपको तीनों सब्जेक्ट जैसे कि मानसिक योग्यता परीक्षण, अंकगणितीय योग्यता और भाषा परीक्षण, ये तीनों सब्जेक्ट को जोड़ा गया है। और इस बुक के अंदर पूरा थ्योरी जो कि एनसीईआरटी पैटर्न पर होता है बच्चों, उसको जोड़ा गया है। साथ ही साथ इस बुक के अंदर 2800 से भी ज़्यादा प्रश्न आपको दिए गए हैं चैप्टर वाइज, जो कि आपको अभ्यास करने में मदद करेंगे। और इसके बाद इसके अंदर सॉल्व पेपर भी इंक्लूड किया गया है, जो कि 2024 और 2023 को शामिल किया गया है और वो भी एकदम से नया, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक क्यूआर कोड दिया गया है, जिसे आप स्कैन करके ये पता लगा सकते हैं कि 2024 के एग्जाम में कौन से प्रश्न पूछे गए हैं, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए। इस बुक के अंदर एक चीज़ जो सबसे बेहतरीन ये है बच्चों कि यहाँ पर देखिए दिया गया विगत वर्षों के सभी पेपर्स के विश्लेषण चार्ट का समावेश, यानी कि इससे आपको ये पता चलेगा कि पिछले जो वर्षों में पेपर हुआ है वो वहाँ पे कौन से क्वेश्चन को पूछा गया है, किस चैप्टर से ज़्यादा। तो ये सारी जानकारी आपको मिल जाएगा, जो कि मदद करेगा आपको एग्जाम में कम समय में तैयारी करने के लिए। तो बच्चों देर किस बात की, इस बुक के हम बारे में बातचीत करें और बेहतरीन तरीके से। तो यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके आपको मैं दिखा भी दे रहा हूँ कितना अच्छे तरीके से यहाँ पे सब कुछ समझाया गया है। तो देर किस बात की बच्चों, जाइए आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ यहां पर देखिए Amazon, फ्लिपकार्ट और यहां पर बुक की वेबसाइट दिया गया है, उससे भी आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। और एक बात याद रहे बच्चों, यह बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में उपलब्ध है। तो जाइए फटाफट बुक को परचेज करिए और अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाइए। धन्यवाद। लैपटॉप, टैबलेट, मोबाइल इत्यादि से आप आराम से घर बैठे इस फॉर्म को भर सकते हैं। इस फॉर्म को भरने के लिए आपको एक भी रुपए देने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल जो है फ्री है बच्चों, ठीक है, ये निःशुल्क है। तो यहाँ पे आपको मैं सब कुछ अच्छे से समझा दिया, फिर भी आपको कोई भी दिक्कत होगा बच्चों वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं। और एक चीज़ और मैं बता दूं, यहाँ पर जो मेन बात है कि इसको कैसे जो है इस परीक्षा को निकालना है, उसके लिए यहाँ पर मेन बात दिया गया है बच्चों कि पेपर को निकालने के लिए आपको पढ़ना क्या है, ठीक है। तो थोड़ा सा रुकेंगे, मैं इसी के वीडियो में बता दे रहा हूँ, यहीं पर बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पर आपको तीन सब्जेक्ट जो है पेपर होता है, मानसिक योग्यता परीक्षा, अंकगणित परीक्षा और भाषा परीक्षा। ये तीनों जो है सब्जेक्ट का परीक्षा होता है, जिसके लिए टोटल 80 क्वेश्चन आते हैं और मार्क्स जो है 100 नंबर निर्धारित किया गया रहता है। और समय की बात करें तो 2 घंटे का होता है बच्चों, और ये माइनस मार्किंग नहीं होता है, तो आप बेझिझक इस पेपर को दे सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and जय हिंद बच्चों।